हेलो गाइज वेल्कम बैक टो अनदर एपिसोड अफ न्यू कैस्टल करियर मोड इन फीपा 22 और कैसे हैं आप सब लोग आई होब कि आप सब अच्छे होंगे तो गाइज इस एपिसोड के शिरुवाद में हमारा पहला मैच है क्रिस्टल पैलेस के साथ जो कि हम F.A. मरात कप में केलेंगे और उसके बाद हमारा है प्रैमियर लिग में मैचीज हैं चेल्सी के साथ मैच है और लास्ट मैच केलेंगे हम टॉटनम होर्सपूर्स के साथ और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक फटन जरूर प्रैस कर देना तो गाइज पहला मैच है हमारा F.A. इमरात कप में हम खेलेंगे क्रिस्टल पैलेस के साथ तो चलिए शुरू करते हैं इस मैच को और गाइज ये है हमारी लाइन अप इस मैच की और मैच शुरू होने वाला है क्रिस्टल पैलेस ने कर दी है शुरुआद और एकवाड के पास है बॉल उस दैशन अपने पास रखते हुए हमारे सब खिलाड़ें को बीट करते हुए और आगे बढ़ते हुए और रैक्स याकी ने पास दिया है गलेकर को और यहाँ पे लुईस ने बॉल को विन करी लिया अखिरकार और एकवाड जाहा पीट से अबरिवान बट ब्रैपका को बीट नहीं कर पाएंगे तो ब्रैपका बहुत ही बढ़िया की पर है हमारी टीम के लिए और यहाँ पे डॉनी वेंडेबीक विलक को पास किया और विलक लुईस स्वारिस अकेले कोई नहीं है उनको रोकने के लिए और कैस शांदार गोल किया लुईस स्वारिस से एक और गोल उनके नाम इमराथ टैफे अपका छेमा गोल उनका और डॉनी वेंडेबीक ने जहाँ से बोल चीन लिया है और पास देने की कोशिश थी लेकिन रैक सैकी के पास बोल है और क्रोस टाला है उनने उम्टिटी ने स सेव किया और डॉब्रैफका का एक शांदार सेव सुपर मैन डाइव उस मैन डेम बेले और एक और बढ़िया चांस बन सकता है लुईस स्वारिस ने ये क्या कर दिया और यहां पर चांस है क्रिस्टल पैलेस के लिए एड़ोरड रैक्स या की पात किया और डॉब्रैफका शांदार गौल्ड कीपिंग कैलेगर एक फिर से लोंग क्रोस टालने की कोशिश लोंग पास रहा को लेकिन अम्टिटी को भीड कर दिया और गौल्ड कीपर को भीड कर दिया इस बार मेकाटियर ने रैक्स याकी और चमाल लुईस ने अच्छा टैकल किया वहाँ पे बोल लगबगची नहीं ली थी यहाँ पे क्रोस डालने की कोशिश है लेकिन डब्रैप का खड़े थे वहाँ पे और जाहा बढ़ते हुए आगे बीट कर दिया डोनी वैंडे भीक और एक और गोल करने की कोशिश डब्रैप का और लुईस ने यहाँ पे बचा लिया एक पार फिर से टैप सोबा और फस्ट हाफ खतम होगा यहाँ पे अच्छा पास नहीं था उनका उनको मोका मिला है इस मैच में उनको साबित करना होगा जब तक के फिलिप कॉंचीनिय वापस नहीं आते यहाँ पे इजी का गोल लेकिन उन टीटी सही वक्त पर पहुंचे काफी लेट हो गए इजी बीट करते हुए डिफेंडर्स को इजी फिर से इजी ले रहे है इस तो मैच को और उनके पास फिर बोला ही है और इस पार गोल नहीं रोख पाएंगे डिफेंडर्स का इजी ने ये गोल बहुत इजी बना दिया अच्छा टैकल था वाँ पे उन टीटी का बोल हमारे पास है अब लॉंग स्टाफ आए हैं डोनी वेंडर्स की जगह पे और यहां पे लॉंग स्टाफ क्या करेंगे कोल करने की कोशिश भी लग ये च्छी ट्राई थी लेकिन गोयताय ने रोक लिया बचा लिया इस कोल को और आगे बढ़ते हुए गैल अगर एकवार गैल अगर का लॉंग शॉट लेकिन असाफल हुए और यहां पे इजी हैंब कोई था नहीं वैसे उन्होंने पता नहीं पास किसको दिया लेकिन हमारे पास भी ये आखरी चांसी समझ लीजिए क्योंकि टाइम पूरा होने वाला है और यहां पे दरकार है सिर्फ एक गोल की एक और और हम मैच में वापस आ सकते हैं और लुईस स्वारिस में भी एक अच्छा था पास लेकिन डिफेंडर्स ने बढ़िया किया कमाल वांपे और बचा लिया इस गोल को होते हुए क्यलब बाओ हार नहीं मानी और लास्ट मिनिट्स लेफ्ट क्या चांस को कनवर्ड कर पाएंगे लुईस स्वारिस ढूंड तो रहे हैं और अलमिरोन लुईस स्वारिस इस टाइम कॉल इन्टु दा इंजुरी टाइम और देखिये क्रिस्टल पैलेस के खिलाडियों को किस तरह रो रहे हैं जमीन पर लेट कर क्या वड़िया वापसी दिलाई है इस मैच में लुईस स्वारिस चांड डाल दिया है और न्यू कैस्टल उनाइटेड के फैंस बहुत ही खुश हैं एक्साइटेड हैं अलमिरोन को वापस लेकर आए थे और उन्होंने बड़िया सिस्ट दिया आते ही सो गाइज ये मैच तो हो जुगा है समापत लेकिन हम सेकंड लेग खेल सकते हैं स्कूल के साथ चो किया है लुईस स्वारिस ने आखरी मिनट्स में सो गाइज एफ एम राद कप का सेकंड लेग नहीं होगा और अग्सकंदने और यहां पर बहुत ही आखरी मिनट्स में बचा लिया लुईस स्वारिस ने मैं क्या कहूं लुईस स्वारिस के बारे में चलिये खेलते हैं एक्सक्टर टाइम और शुरुवाद हो चुकी है और मारे पास बोल आया है 3 तेंट मैक्सिमन टैम बैले लुईस स्वारिस नाव लॉंग स्टाफ और यहां पर गलत पास कोल कर सकते थे खुद ही चेरी शेव भागते हुए यहां पर क्रोस दालने की कोशिश और पॉक्स में आई है बॉल और यहां पर चांच बना है लेकिन डुबरैप का क्या बढ़िया क्लेक्ट किया हुआं पर एक अच्छा सेव भी कहेंगे शेरी शेव के पास शेरी शेव यहां पर गॉल हो सकता है जी हाँ लेकिन डुबरैप का ने बढ़िया सेव किया तो बार लगातार बचाया डुबरैप का हीरो इस मैच के और यह आखरी मिनिट्स हैं इसके बाद शाहिद पैनल्टीज पर जाए यह मैच तो यहां पर हम नहीं चाहते हैं कि पैनल्टीज तक मैच आए हम यहीं से जीतना चाहते हैं और एक बढ़िया पास निकाला लुई स्वारिस के लिए लुइस स्वारिस ने चलते हुए आगे और यहाँ पे मेरे खुद के प्लेयर ने काम खराब कर दिया बीच में आकर गाइज इस ताइम पो पैनल्टी जैंड मैं लुइस स्वारिस को लास्ट में रखना चाहूंगा अगर कोई दिक्कत होती है तो यहाँ पे सही रहेगा और बचा लिए गोल के पर ने पहला टैंप्ट हुआ फैल और हम भी सही जगा पर जाने की कोशिश थी लेकिन फैल हो गए और इस पार गोल टैप सोबा और यह तो बहुत ही बेकार पैनल्टी थी टैंप बैले तीधा गोल और इस पार फैल हो गए टुब्रैप का और यहाँ पर मैट प्रिची यह क्या कर दिया और डुब्रैप का सीधा है मार दिया उन्होंने और लुइस स्वारिस क्या जान डालेंगे इस मैच में इस पैनल्टी के साथ यह बहुत ही जुरूरी पैनल्टी होगी और गोल टुब्रैप का कोई यह सेव करनी होगी पैनल्टी फैन्स की निगाहें सब की डुब्रैप का पे हैं और डुब्रैप का फेल्ड हो गए लेकिन पचा लिया इस मैच को और हम पहुंच चुके हैं नेक्स राउंड में एफ़े कप के क्या बढ़िया कमाल का मैच रहा यह तो गाइज पिशला मैच तो हम किसमत से जीद चुके हैं और लेकिन अगला मैच हम खेलेंगे प्रैमियर लीग में प्राइटन के साथ तो गाइज इस मैच में हमने चार चेंजर की हैं फिलिप कॉन चेनियो, फैबियन शार, लैस केलेस और हेडन वापस आए है तो प्रैमियर लीग का ये मैच हो चुके है स्टार्ट और देखना ये होगा के कौन जिता इस मैच को न्यू कैस्टल यूनाइटट के लिए ये जीत बहुत ही इंपोर्टेंट है और मैट रिची, कैप्टन, चीत ली है बोल यहाँ पे फ्लिप कॉंटिनियू इस मैच में खेल रहे हैं, ये बहुत ही बढ़ी बाद है मैट रिची, पास, सुआरज नाओ, फ्लिप कॉंटिनियू ये गमी कर दी पूरी जो पिछले मैच में नहीं कर पाए flip continue आई वापस और एक call भी लेकर आए हैं अपने साथ मौप पे बढ़ते हुए आगे पीड कर दिया मैटरीची को और जी और यहां पे यहां पे यहां पे और डवरेपका का बड़ी है सेव पहला कॉर्नर इस मैच का प्राइटन तयार है और पॉल तो ऐसे जीत ली थी और यहां पे फिलहाल जीती ली है और काफी यहां पे confusing था अलजेट नाव दैनी गार्सिया दैनी गार्सिया गोस त्रू डवरेपका और जेव दिस ताइम अगें क्या एक और मौका बनेगा लुई स्वार इस्वार और सेव किया अलजेट रन की कोशिश थी उनकी लेकिन और जी पास यहां पे मौईपे को मौईपे निकल चुके हैं आगे पीड कर दिया सबको लेकिन लॉंग शॉट ने उनको बरबाद कर दिया यहां पे डैलस यहां पे बढ़ते हुए आगे एक अच्छा पास लॉंग शॉट और डब्रैफ का एक बढ़ी हाच सेव और जोनी वेंडे बीक बीट कर दिया हां पे और लुईस वारिस इस बार और साइड हो गए और मैटरिची एक पढ़ी आरंड के साथ पिर बीट की आरंड डिफेंडर को अकेले बढ़ते हुए आगे पास देने की कोशिश थी लेट हो गए मैटरिची के पास बोल लुईस वारिस को पास लुईस वारिस एक और कोल हो सकता है कॉंटीनियो के लिए जी हां दूसरा गोल प्रेस लगाई इस मैच में फिलिप कॉंटीनियो इस मैच में काफी बड़िया खेली है नियू कैस्टल यूनाइटेड और कैप्टन उनके मैटरिची बहुत ही बड़िया परफोर्मेंस उनकी और यहां पर बड़िया पास वेंडे बीक का और फिनिश शांदार इस लेजेंड खिलाडी का लुईस स्वारिच है जिन का नाम वो तो करेंगे ही ऐसा काम और और जी आये हैं बॉक्स में नियू कैस्टल यूनाइटेड के और गॉल करने की कोशिश पूरी तरह फेल हो गए हेडन पीट किये वहाँ पे फ्लेयर को हेडन ने और यहां पे विलक टॉनी वेंडे बीक टॉनी वेंडे बीक एक और मुझे लगता है असिस्ट हो सकता है उनका और एक और बढ़िया फिनिश पैक टु बैक लुइस वारीज प्रे इनका भी इस मैच में पास टॉनी वेंडे बीक को टॉनी वेंडे बीक दो सिस्थेश मैच में और तिसरे की तैयारी है विलक और फेल हो गए विलक यहां पर मुझे लगता है जी हाँ और दो मिनट दिया है रेफरी ने और बस वह पूरे हो जाएंगे और जी हाँ हम इस मैच को जी चुके हैं चार जीरो के साथ उत ही पढ़िया मैच हमारी टीम के लिए confidence पूस्ट करेगा प्लेयर्स को तो गाइज नेक्स मैच है हमारा इमरात फेक अप में राउंड शिक्स एंड वी अर फ्लिएंग अगेंस्ट ब्लैक पर्ण तो गाइज इस मैच में हमने चार चैंजिस किये हैं विलक टैपसोबा लिविस और केलबाव वापस आये इस मैच में और मैच स्टार्ट हो चुका है गाइज सेंट मैक्समन के पास है बॉल विलक तैयार है इस मैच में और बीट कर दिया है प्लेयर्स को लुई स्वारिस और यहां पर वेंडे वीक एक शानदार गोल क्या बड़ी अश्रुवात की है फेक अप में लुई स्वारिस का एक अच्छा सिस्ट और वेंडे वीक का फिनिश पास विलक और लुई स्वारिस अगेन सेंट मैक्सिमन और काफी दूर ले जए थे बॉल को सेंट मैक्सिमन गोल हो सकता था उनका पुवेदा ने पास किया है दियास को पुजैशन अपने पास रखते हुए यहां पे पुवेदा पढ़ते हुए आगे एगवेरे और मिस कर गए टोटल चांस मैटरिची वेंडे बीक और स्पेस थी वहां पे और पहला गोल लुई स्वारिस का इस मैश में दूसरा न्यू कैसल उनाइटेड का इस पार असिस्ट किया वेंडे बीक ने और फिनिश किया लुई स्वारिस ने स्पेस मिल गई थी पूरी और एक अच्छा पास वेंडे बीक की तरफ लेस के लेस वेंडे बीक को किया आए पास वेंडे बीक लुई स्वारिस ढूंड लिया लुई स्वारिस को और तेंट मैक्सिमन फिनिश नहीं कर पाएंगे वेंडे बीक काफी आगे निकल चुके थे बुलर्ट ट्रेंड की तरह लेकिन रोक नहीं पाए और इस पार फिनिश फिर से लुईस स्वारिज का तीसरा गोल इस मैच का और ब्रेस लगाते हुए लगातार दुसरे मैच में बहुत ही बड़ी एक अपतान बने है मैट्रिची निव कैसली उनाइटड के लिए हैट्रिक के लिए तयार है और कर दी पूरी पहले ही हाफ में हैट्रिक लुईस स्वारिज की वैंडे बीक ने बड़िया टैकल किया बॉल को विन किया और लुईस स्वारिज से एक और गोल की तरफ पढ़ चुके हैं आगे और कम्पलीट भी कर दिया विक टाइम में दो मिनिट लगाए पिछले गोल से इस गोल को करने के लिए और मैटरिची और यहां पर फाउल मिलेगा रेड कार्ड एक खिलाड़ी हो चुके हैं बाहर पोवेदा स्ट्राइकर फॉम इन और दियाइस बढ़ते हुए आगे लॉंग शॉट से बाइड ब्रेफ का तेंथ मैक्सिमन बढ़ते हुए आगे अकेले ही दोड लगाते हुए फिलिप कॉन्टीनियो आए हैं एज सब्सिट्यूट और यहाँ पे स्ट्राइकर की पॉजिशन में कोई नहीं है आगे बढ़ने के लिए लुईस सुआरिस यहाँ पे पास अच्छा नहीं कहेंगे कॉन्टीनियो का गैलेगर गैलेगर का पास डियाइस को और यहाँ पे चांस बन तकता है एक और गोल प्लैक पर्न डॉवर पहला गोल नहीं का इस मैच का और यहाँ पे लास्ट मिनेट्स केम के टीयाइस के पास पॉल पास किया यहाँ पे पिक रिंग को पिक रिंग ने पिक किया लेकिन क्रोस नहीं दे पाए और यहाँ पे हम मैच जी चुके हैं पांच एक के साथ और अगले राउंड के लिए बढ़ चुके हैं आगे लुई स्वारिस इस मैच के मैन अफ दे मैच चार अटेंप्ट चार गोल इस मैच में तो गाइज जीत की है ट्रिक लगाने के बाद अगला मैच है हमारा क्रिस्टल पैलस के साथ प्रेमियर लिग में और नियो कैस्टल यूनाइट अब नाइन प्लेस पर आ चुकी है और उम्टिटी वापीस आया है तो क्रिस्टल पैलस ने यहाँ पर किक ओफ कर दिया इस मैच में एगवार्ड और यहाँ पर बीट कर दिया दोनों प्लेर्स को शानदार स्ट्राइकर लेकिन इस पार टैप सोबा और उम्टिटी थे वहाँ पर डिफेंस में उनको बीटनी कर पाए लेकिन अब मैट प्रिची एक पढ़िया रन के साथ आगे बढ़ते हुए बहुत ही बढ़िया खेलती है क्रिस्टल पैलस एफ ए कप में दो दो से ब्रावर थे वैनल्टी पर मैच जीता जामने हGO है जहा और यहाँ पर लाइट्स बहुत ही मुशकिल दे रही है और दिब्रैफका ने सेव किया मैं कहरा था कर लाइट्स काफी यहाँ पर परिशान कर रही है इस मैच में स्ट्रावियंस की और सेत मैक्सिमन निकल चुके हैं अकेले ही आगे कोई नहीं है बैक अप में अब I have end a week continue 10 बैले और इस बार call हो सकता था बढ़िया कोशिश थी continue looking for the players and ball goes to Luis Suarez saved by बटलेंड Vendabek यहाँ पर पास एक वार्ड को यहाँ पर बीट कर दिया जाहाने defenders को और एक पार फिर से lead बनाती हुई crystal palace बहुत जीनते हुए Luis Suarez एक assist हो सकता है अच्छा नहीं defenders ने रोक दिया तेहित maximum पिजली की रफ़तार और कर दिया है पास और बोल पार नहीं कर पाई post को मैट्रिची है तई यार क्या इस बार बोल होगी पार नहीं यहाँ पर चांस है दूसरी टिम के लिए एक वार्ड लॉंग शॉट और यहाँ पर बहुत ही बढ़िया सेव कहेंगे बढ़िया सेव डिफेंडर निकल के आए आगे और पास किया है यहाँ पर जाहा को जाहा क्या करेंगे फिनिश और डिब्रेफ का ने बढ़िया सेव किया मैट्रिची बोल गोस टू विलक और नाँ लुई स्वारिस इस मैन डेम बैले इस मैन डेम बैले इंट बोक्स नाव ग्रेट कॉल फ्रम डेम बैले और यहाँ पर लाइफ लाइफ लाइन बनी है अभी भी इस मैच में नियो कैसल यूनाइटड के लिए पोजैशन रख दे हुए अपने पास कोई चांस नहीं लेना चाहते क्रिस्टल पैलेस के खिलाडी लेकिन हमारे पास बोला चुकी है यहाँ पर क्या चांस बनेगा एक आखरी चांस नहीं बनेगा और यह मैच में मुझे लगता है ड्रो होगा यह क्या बार बार कर रहे हैं और बच गए भाई और इस मैच को हमने किया है ड्रो आखरी मिनिट्स में तो गाइज यह लास्ट मैच है मारे इस एपिसोड का टाटनम होट स्पोर्स वर्सिज न्यू कैस्टल उनाइट यहाँ मैच गेंस्ट नमबर सेकंड टीम इन प्रेमिर लीग यह मैच बहुत ही दिफिकल्ट होने वाला है तो गाइज इस मैच में मैंने कोई चेंजिज नहीं किये है तो गाइज बोल है टाटनम होट स्पोर के पास हैरीकर ने कर दिया शुरवाद इस मैच की रभियोत के पास बोल पास किया है सॉन को तो गाइज इस मैच में भी लाइट बहुत ही टिफिकल्ट रोल प्ले करेगी एक तो पहले ही मुश्किल टीम के साथ मैच है उपर से लाइट काफी तंग करेगी इस मैच में और यहाँ पर बीट कर दिया लेकिन सेंथ मैक्सिमन ये क्या फाउल लुइस पढ़ते हुए आगे लेकिन हिउन मिन सौन एक अच्छा पास लुकस देख रहे है है हैरीकेन की तरफ लेकिन उम्टिटी और नजांबले ने कर दिया गोल टिफेंडर्स बहुत ही कम थे पॉक्स में और फाइदा उठाया स्पीड से काम नहीं चलेगा पासिज भी आपके उतने ही अच्छे होने चाहिए स्पीड से फर्क नहीं पड़ता इतना सो यहाँ पे क्यालब वाउ क्या बढ़िया सेव था लेकिन इस पार एक और गोल कलती हुई डिफेंडर से और फाइदा उठाया पूरा टॉटनम होर्सपुर ने तेर में मिनट में कर दिया दूसरा गोल और क्यालब आउ से हुई गलती और फाइदा उठाया सौनने क्लिप कॉंटीनियो लुईस स्वारिस कॉंटीनियो की तरफ देखते हुए और यहां पर फरस्ट हुए थे प्लेयर्स के बीच में लेकिन मैट्रिची के पास बोलब काफी डिफिकल्ट है इनके प्लेयर्स को बिट करना हुए यहां पे हमारे पास स्पेस था सिरफ एक पास चाहिए था लेकिन वो भी नाकामियाब रहा और यहां पर मोका है टॉटनम के पास टैप सोबा, स्लाइडिंग टैकल बचा लिया लुइस पास टू मैटरिची मैटरिची कैप्टन यहां पर बॉल खो दिया है उनके ने लुकस यहां पर चांस है टॉटनम के पास एक और चांस मिस कर गए है रिकेन पूरी तरह से और फैन्स बना खुश ख्लिप कॉंटिनियो पचा बचा के खेल रहे हैं यहां पर चांस बन सकता है लुइस वारिस और गोल यह तो किसमत थी भाई एक गोल की बड़त नहीं मतलब एक और पीछे है पॉल को नहीं पकड़ पाई इन दम ले वैली गन सन यहां पर चांस इस पार किसमत ने बचा लिया पोस्ट पे लगी बोल किसमत काफी साथ दे रही है इस मैच में मरा और अगर इतनी बड़ी टीम के साथ मैच होगा तो साथ देना बनता भी है और यहां पर चांस लेवल करने का सीधा गोल की पर के पास खेल दी बोल एक अच्छा चांस बना था मैट रिची नाओ हैरिकेन अकेले ही अप यंग मिंक सॉंग निकल चुके हैं आगे पीट किया कैलाबाव को कैलाबाव और यहां पर रेगलियान लुकस हैरिकेन टिब्रैक का समझ गए और बचा लिया सेव किया बढ़िया शॉट कोर्नर ट्राइ करना चाहते हैं लुकस लुकस पेस नहीं दी है बिलकुल भी और अगर स्पेस मिली तो गोल यहां पर स्पेस मिली और गोल कर दिया continue यहां पर क्या कर रहे हैं टैम बेले के पास है बोल पास टू कॉन्टीनियो और यहां पर सेट मैक्सिमन एक कोल हो सकता है बचा लिया रैबियोध हैरिकेन रैबियोध आगे और एक कोड़ गोल तोटनम होट्सपॉर और हम इस मैच को हारते हुए रैबियोध हविकेन पास टू सन और नाव कोई नहीं है वहां पर डिफेंस में तब रैफ का थे अकेले ही यहां पर बीट किया हविकेन डिफेंस में नहीं है कोई कहां मर गए सब डिफेंडर्स एक और गोल लैस केले स्पीट कर दिया रैगलियों ने और डिफेंस में अभी भी कोई नहीं है और एक और गोल हैरी केन लगातार गोल की बारिश हो रही है और यहां पर चीट चुकी है स्पर्ज तो गाईज यह एपिसोड हमारी टीम के लिए काफी बढ़िया रहा सिरफ आखरी मैच को छोड़ कर और इस एपिसोड के प्लेयर ओफ दा एपिसोड है और उन्हें काफी गोल्स की हैं इस मैच में तो मैचों में ब्रेस लगाई एक मैच में चार गोल की और काफी बढ़िया गोल्स की है उन्हें काफी बढ़िया खेले इस एपिसोड में और गाईज अगले एपिसोड में हम खेलेंगे मैच फुल्स के साथ लाइस्टर सिटी एंड तीन बड़े मैच मैंचेस्टर यूनाइटर जो खिलेंगे इमरात एफ़े कप में और फिल लिवरपूल के साथ मैच है और चेल्सी के साथ भी मैच है हमारा तो अगला एपिसोड काफी बहतरी रहने वाला है बहुत ही मज़ा आएगा अगले एपिसोड में और देखना ना भूलिएगा अगर आप मेरे चैनल पे नया है तो प्लीज मेक शूर आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आपको मेरी अगली वीडियो मिल जाए टाइ डिवा टोग में पुर्ण एपिसोड देखं़ केर